हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा रखते हैं अच्छा ही होंगे। आज इस क्लास में हम सीखेंगे कुछ बेसिक कंपोनेंट के बारे में, जो बेसिक जो लॉजिकल एडिटिंग होते हैं उस एडिटिंग में तो आपको उतना ज़्यादा हेल्प नहीं मिलेगा, मगर ये जानना इसलिए ज़रूरी है कभी कभार आप चाहो तो अपने वीडियो एडिटिंग पे इस चीज़ को ऐड ऑन कर सकते हो। हाय, मैं हूँ आपका अमित सर और मैं आज इस क्लास में आपको सिखाऊंगा किस तरीके से बेसिक कंपोनेंट आप अपने वीडियो एडिटिंग में लगा सकते हो, यानी ऐड ऑन कर सकते हो। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। ये जो एडॉन्स वगैरह है इसको करने के लिए या तो आप फाइल में जाइए, न्यू पे आइए, यहाँ पे आपको सारे एडॉन्स मिल जाएंगे। लाइक टाइटल, जो हमने पिछले कुछ क्लासेस में हमने टाइटल के बारे में पढ़ा, सीक्वेंस के बारे में हमने जाना। अभी हम इस तरीके का जो एडॉन्स है इसके बारे में जानेंगे। तो हम ज़्यादातर एडॉन्स को यहाँ से लेके आते हैं। सीक्वेंस जो हमने पहले क्लास में किया था आपको पता ही है। ऑफलाइन फाइल, एक ऑफलाइन फाइल एक ऐसा फाइल होता है, आप इसमें नाम दे दीजिए, बेसिकली मान लीजिए ये टेस्ट है। तो ये एक ऑफलाइन फाइल ज़्यादातर यूज़ होता था इन द सेंस जब बहुत पुराने पे हम टेप वगैरह यूज़ करते थे तब। तो जैसे कि हम इस तरीके से ऑफलाइन फाइल को हाँ यहाँ पे ऐड ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कोई भी लिंक नहीं है इस फाइल के साथ बेसिकली। अब अगर हम इस फाइल को रिप्लेस या फिर लिंक मीडिया कर देते हैं, सपोज़ कीजिए कि हम इसको लोकेट करते हैं और हमारे पास फुटेज के अंदर कुछ ये एक वीडियो है, सपोज़ ये वाला वीडियो को हम ऐड ऑन कर देते हैं या ये वाला वीडियो को ओके कर देते हैं। अब देखिए कि ये ऑफलाइन फाइल पे ये वीडियो आ जाएगा। ये हम इसलिए करते हैं कि कभी-कभार ऐसा हो सकता है कि कुछ शूटिंग वगैरह आपका पेंडिंग रह गया हो। सपोज़ कीजिए कि ये दो आ, सीन के बीच में ये सीन आना चाहिए था, मगर कुछ कारण की वजह से ये सीन आपने शूट नहीं किया, अभी आपके पास वो फुटेज अवेलेबल नहीं है। तो आप क्या करोगे, आप इन दोनों आ, सीन के बीच में इस ऑफलाइन फाइल को रखोगे और उस ऑफलाइन फाइल का नाम दे दोगे। सपोज़ कीजिए कि मैं इसका रीनेम कर देता हूँ जिम सीन करके। तो इससे क्या होगा, आपको पता होगा कि इसमें जिम सीन ऐड ऑन होने वाला है। तो जब आपका वो फुटेज शूट हो जाए उस टाइम पे आप इसको लिंक कर सकते हो और लिंक करने के बाद आपका ये जो ऑफलाइन फाइल है वो उस सीन पे हो जाएगा। बाकी आप यहाँ पे मोशन वगैरह जैसे ही हो कंट्रोल कर सकते हो। दैट इज़ फर्स्ट कि आप किस तरीके से ऑफलाइन फाइल को इस्तेमाल कर सकते हो अपने वीडियो एडिटिंग पे। नेक्स्ट हमारा आता है एडजस्टमेंट लेयर, जिसके बारे में भी हमने आ, कुछ दिन पहले क्लास किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो एफएक्स क्लास में देख लीजिएगा, और उस क्लास में हमारा ये एडजस्टमेंट लेयर के बारे में बताया। टाइटल की क्लास में हमने टाइटल के बारे में बताया। बार्स एंड टोन्स जो बहुत पुराने पे यूज़ होता था, ये भी बहुत कम यूज़ होता है। अगर आपने चाहा कि स्टार्टिंग पे, अगर आप देखोगे कोई भी वीडियो एडिटिंग के स्टार्टिंग पे इस तरीके का बार्स टोन्स हम यूज़ करते थे। नेक्स्ट है ब्लैक वीडियो। ये एक आप ये ब्लैक वीडियो अलग से दे रखा है, मगर हम इस ब्लैक वीडियो को दोनों क्लिप के बेसिकली बीच में यूज़ करते हैं। आप चाहे तो कोई भी ब्लैक वीडियो भी यूज़ कर सकते हो, या फिर कोई ब्लैक सीन यूज़ कर सकते हो, या फिर इसमें गैप हम यूज़ नहीं कर सकते, कलर मैट भी यूज़ कर सकते हो। बेसिकली एक सीन से दूसरे सीन पे जाने के लिए हम एक फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए इस ब्लैक वीडियो के इस्तेमाल करते हैं, ताकि हमारा सीन जो है बहुत ही स्मूथ ट्रांजिशन हो जाए। अगर आप देखेंगे कि इसमें हमने प्ले हाइट को प्ले किया, एक ब्लैक वीडियो दिया और सेकंड एक सीन पे आ गया। इस ब्लैक वीडियो को हम यूज़ करना है एज ए ट्रांजिशन पैरामीटर। बहुत पहले हम इस तरीके का टेक्निक्स अप्लाई करते थे, मगर अभी फ़िलहाल इतना वो टेक्निक्स अप्लाई नहीं करते हैं। अगर आप चाहो तो इस ब्लैक वीडियो को इस तरीके की केस में यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ इसका और यूज़ केस मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया। अगर आपको पता है कि इसका और किस तरीके से यूज़ केस हो सकता है तो मुझे ज़रूर आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। नेक्स्ट है कैप्शन। ये कैप्शन के बारे में बोलने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि हम ये, ये जो क्लासेस कर रहे हैं ये बहुत बेसिक्स वर्जन पे कर रहे हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि आ, कोई भी टूल्स का वर्जन उतना इम्पोर्टेंट नहीं होता, रादर देन उसकी लॉजिकल जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा सीखना मायने रखता है। तो ये जो वर्जन है 2017, इस वर्जन पे कैप्शन जो है वो हम मैनुअली ऐड करते हैं, मगर आज के डेट में जो वर्जन आ गए 2020, 22, 23 पे, वहाँ पे हम ऑटो ट्रांसक्रिप्ट कैप्शन होते हैं। जो भी आपका साउंड वगैरह है उसको प्रीमियर ऑटोमेटिकली रिकॉग्नाइज करके कैप्शन में कन्वर्ट कर देता है। मगर इससे पहले हम कैसे करते थे, एक हमने कैप्शन बनाया और यहाँ पे स्टीम हमने दिया ओपन कैप्शन और इसको ओके किया। अब ये कैप्शन को डबल क्लिक करने पर यहाँ पे कैप्शन का एक अलग से पैलेट ओपन होता है और यहाँ पे टाइम टू टाइम, जैसे ज़ीरो टू आप यहाँ पे दे सकते हो कि ज़ीरो से लेकर कितना टाइम, देखिए यहाँ पे दो सेकेंड ट्वेंटी नाइन फ्रेम तक कुछ यहाँ पे आप कैप्शन यूज़ कर सकते हो। सपोज कीजिए कि यहाँ पे मुझे टेक्स्ट लिखना है वेलकम टू माय चैनल.
Welcome to my channel. इसको आप थोड़ा सा अगर एक्सटेंड करेंगे तो आपको ये इसका फॉन्ट कलर वगैरह ये सारा चीज़ आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगर आपको और ऐड ऑन करना है तो यहाँ पे आप एक ऐड ऑन कर सकते हो। My name is Amitava, और रादर हम ये लिखते हैं कि I am your Amit sir. Okay, तो हम इसको अभी क्या करेंगे, प्रोजेक्ट में जाके इस कैप्शन को यहाँ पे ऐड ऑन करेंगे। देखिए यहाँ पे आ गया है वेलकम टू माय चैनल. उसके बाद आप चाहे तो इसको एक्सटेंड कर सकते हैं जितना देर हो सके। और यहाँ पे कैप्शन पे आइए, यहाँ पे तीन मिनट तीन सेकंड थर्टी सिक्स, अच्छा थर्टी सिक्स सेकेंड हो गया था इसके वजह से। तो अगर आप यहाँ इसको मान लीजिए चार सेकंड कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली ये थोड़ा देर सेकंड के लिए बढ़ जाएगा। तो अगर इसका साइज यानी जो भी फ़ॉन्ट साइज वगैरह है थोड़ा सा इनलार्ज करना है, बैकग्राउंड ये ब्लैक है, अगर आपको कोई दूसरा कलर देना है, इस तरीके के यूज़ केस आप यहाँ पे बना सकते हो। तो इस तरीके से मैनुअली हम कैप्शन को यहाँ पे ऐड ऑन करते हैं और ज़्यादातर जो यूट्यूब के वीडियो में आप ये सब कैप्शन इस्तेमाल करोगे। तो ये चीज़ आपको समझ में आया होगा कैप्शन। नेक्स्ट से कलर मैट। कलर मैट पे बेसिकली आप कोई भी एक कलर की, जिसको हम बोलते हैं पट्टी, यानी जैसे आप ब्लैक वीडियो देख रहे थे तो यहाँ से भी एक ब्लैक कलर मैट आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर कोई भी कलर मैट बना के आप यहाँ पे एक कहाँ गया कलर मैट बन गया तो अच्छा ओके नहीं किया, कलर मैट हमने नाम दे दिया कलर मैट, कोई इशू नहीं है। तो इस तरीके से एक कलर मैट आप यहाँ पे बना सकते हो। आप इसके इफेक्ट्स कंट्रोल में जाके इसकी स्केल वगैरह को हाइट, सॉरी हाइट को थोड़ा छोटा करके आप एक पट्टी जैसा कुछ बना सकते हो। तो बारन टूल को हम हटा देते हैं तो और इस कलर मैट की पोजीशन को, जैसे हमने उस दिन टाइटल पे क्रॉल टेक्स्ट जब बनाए थे तो उस टाइम पे हमने बॉक्स बनाया, उसके ऊपर से हमने ये सब दिया। मगर कलर मैट को आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो टाइटलिंग के लिए खास करके और उसकी बैकग्राउंड के लिए। तो ये है कलर मैट, और ये किसी भी कलर को आ, किसी भी कलर आ, की मैट यानी कलर पट्टी आप बना सकते हो। ओके, नेक्स्ट हमारा आता है H D bar and stone, जो सिमिलर है बार्स एंड स्टोन की जैसा ही। ये सिंपल अलग कुछ नहीं है। आप अगर यहाँ पे देखेंगे जो हमारा बार्स एंड टोन्स था, ये जस्ट एक एड ऑन है। इसके बाद universal counting ladder leader sorry, ये जैसे आप बहुत पुराने पे इसको बेसिक्स रखना देते हैं, या तो फिर आप यहाँ पे चेंजेस कर सकते हो लाइक कलर वगैरह ये सब चीज़ें। इसको जस्ट ओके करना है और आपकी वीडियो की स्टार्टिंग में ऐड ऑन करके देना है। और जैसे आप इस वीडियो को प्ले करोगे तो देखोगे एक सिंपल एड ऑन स्टार्ट हो जाएगा। इसके नीचे साउंड वगैरह भी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। और एक last but not the least चीज़ें हैं जिसको हम बोलते हैं ट्रांसपेरेंट वीडियो। आज तक मैंने इसका एज सच कुछ टू बी वेरी ऑनेस्ट कुछ वो नहीं देखा। हाँ, एक ट्रांसपेरेंट वीडियो को आप ये बोल सकते हो कि एक ऐसा वीडियो लेयर है जो ट्रांसपेरेंट है, जिसको ऊपर हम रखे हैं फिर भी नीचे वाला लेयर की जो वीडियो है उसमें हम आ, देख पा रहे हैं। और ट्रांसपेरेंट वीडियो के ऊपर अगर हम देखते हैं जैसे कि लेवल वगैरह इस्तेमाल हम करते हैं और अगर हम इसकी वैल्यू वगैरह चेंज करते हैं तो इसकी कलर पे कोई फ़र्क नज़र आ रहा है या नहीं, नहीं कुछ नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से ट्रांसपेरेंट वीडियो को आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये था हमारा बेसिक कंपोनेंट जिसके अंदर पे हमने बहुत सारे नए नए चीज़ों के बारे में सीखा, लाइक ऑफलाइन फाइल, उसका use case, adjustment layer, title, bars and tones, black video, caption, colour matte, H D bars and tones, universal counting leader and transparent video. तो इस तरीके के जो भी एड ऑन कंपोनेंट है आप अपने वीडियो एडिटिंग पे इसको यूज़ कीजिए। कुछ भी दिक्कत आता है तो मुझे कमेंट करके या कहीं पे भी जितने भी सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है उसमें आप जाके मुझसे कांटेक्ट कीजिए। मैं आपको हेल्प करूंगा इन चीज़ों को और अच्छी तरीके से सीखने में और इन चीज़ों को आप अपने वीडियो एडिटिंग के जर्नी में किस तरीके से यूटिलिटी कर सकते हो। तो होप ये क्लास आपको पुराने क्लासेस की तरह अच्छा लगा होगा। अगर सही में अच्छा लगा है और सही में आपको वैल्यू मिला है तो इस क्लास की वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। इसी तरीके से फ्री में अच्छी अच्छी क्लासेस लेने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा। नीचे एक लिंक दिया गया है जहां पे जाके आप अपना डिटेल्स फिलअप करके एक फ्री में ई बुक्स डाउनलोड कर सकते हो, जो ई बुक्स आपको मदद करेगा आपकी Graphics Designing की जर्नी में किस तरीके का करियर हो सकता है उसको शॉर्टिंग करने में। तो thank you for watching this video, thank you very much. तब तक के लिए गुड नाइट।